मकर राशि 6-7 मार्च, बड़ी खुशखबरी। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मकर राशि के बारे में। आने वाले अगले दो दिन 6 मार्च और 7 मार्च का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष का समय है और मकर राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 6 तारीख शुक्रवार से। 6 तारीख शुक्रवार को सुबह एकादशी तिथि रहेगी, उसके बाद द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी। इस दिन पुष्य नक्षत्र रहेगा, चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे। शनि का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। मकर राशि वालों, यह दिन आपके लिए बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ को लेकर आ रहा है। इस दिन आपको गुप्त धन की प्राप्ति तक हो सकती है। मकर राशि वालों के लिए यह समय बहुत ज्यादा भाग्यशाली और खास है। इस दिन आपका मान सम्मान बढ़ेगा। सरकारी कामों में सफलता का योग बन रहा है। मुकदमेबाजी में आपकी जीत होगी। यह दिन आप आकर्षण का केंद्र बनेंगे। लोग आपसे प्रभावित रहेंगे। लोग आपकी राय लेना पसंद करेंगे। अपने कार्यस्थल पर आपका दबदबा कायम होगा। बड़े-बड़े लोगों से आपके संबंध इस दिन स्थापित होंगे। नए लोगों से नए रिश्ते आपके बनेंगे। दोस्तों की मदद से आपके बड़े पुराने रुके हुए काम भी बनते हुए दिखाई देंगे। मकर राशि वालों के घर परिवार में खुशियां छाई रहेंगी। दोस्तों, घर में नया सामान आ सकता है। इस दिन कोई मांगलिक कार्य हो सकता है। घर में मेहमानों का आना जाना भी हो सकता है। माता पिता का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। परिवार के सदस्य आपका साथ देंगे। भाई बहन से सहयोग प्राप्त होगा और मित्रों से लाभ की प्राप्ति होगी। आपकी सेहत भी बहुत अच्छी रहेगी। आपका वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा। आपकी लव लाइफ में खुशियां बनी रहेंगी और विद्यार्थियों को विशेष सफलता इस दिन प्राप्त होगी। इस दिन आपको अपनी जॉब में प्रमोशन भी मिल सकती है। बड़ा ही शुभ समय, भाग्यशाली समय आपके लिए बना हुआ है। बात करें 7 तारीख शनिवार की, इस दिन त्रयोदशी तिथि रहेगी। आश्लेषा नक्षत्र होगा। चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे और बुध का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। मकर राशि वालों, इस दिन पुराने उधार की वापसी होगी। यह समय नए कामों के लिए धन की व्यवस्था होगी। विदेशी कामों में सफलता इस दिन प्राप्त होगी। शनिवार के दिन लंबी दूरी की यात्राएं भी हो सकती हैं और सफल यात्राओं का योग आपके लिए बनेगा। इसके अतिरिक्त अपनी किस्मत का साथ आप पाएंगे। पूजा पाठ में, धर्म आध्यात्म में आपकी रुचि बढ़ सकती है। धार्मिक यात्राओं का योग भी बन सकता है। विदेश से अच्छा लाभ होगा। जन्म स्थान से दूर रहने वालों को फायदा मिलेगा। इस दिन आपके ज्ञान में भी वृद्धि होगी। पिताजी से लाभ मिलने की उम्मीद है।
समय आपके लिए आपको हर काम में सफलता दिलाएगा। रुका हुआ धन मिलने की संभावना इस दिन बहुत प्रबल होंगी। आप फंसे हुए धन को निकलवाने में कामयाब रहेंगे। पुरानी बीमारियों से भी छुटकारा मिलेगा। यह समय आपको शुभ समाचार प्राप्त होंगे। दोस्तों, अहम फैसले आप इस दिन ले सकते हैं। व्यापार का विस्तार कर सकते हैं। कारोबार में मुनाफा होगा और जॉब में फायदा मिलेगा। दोस्तों, यह समय आपके लिए बहुत ज़्यादा खास है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें।